हाँ तो बच्चों, मैं Amit Kumar Dubey class seven के सभी बच्चों को आ, ये chapter twenty three equality a key features of democracy के दूसरे क्लास में मैं आप लोगों का welcome कर रहा हूँ। जैसा कि बच्चों तुम लोग जानते हो, प्रीवियस डे मैंने आ, तुम लोगों को कन्विंस किया था घर में कि आप लोग इस चैप्टर का ना बुक से स्टडी कीजिएगा, जिसमें page number 178, page number 179 और पेज नंबर 180 को है ना पढ़ने के लिए आपको कहा गया था, जिसमें कुछ मेजर फैक्ट्स थे, जिसमें इक्वलिटी के बारे में ये इंट्रोड्यूस करने का प्रयास किया गया है यहाँ पर कि what is democracy. इसके बाद में टाइप्स ऑफ इक्वलिटी में चर्चा की गई है, जिसमें पॉलिटिकल इक्वालिटी, दूसरा इकोनॉमिकल इक्वालिटी और तीसरा हमारा सोशल इक्वालिटी, और इसके बाद में तुम्हारा इक्वलिटी एंड डिग्निटी पर फोकस किया गया है। तो देखो बच्चों, यहाँ पर मैं इस क्लास में वीडियो लेक्चर के माध्यम से तुम लोगों को ना कन्विंस कर रहा हूँ, जिसमें तुम्हें जानने और समझने में सुविधा होगी। जिसमें मैं एक छोटा सा यहाँ पर वर्कशीट तैयार किया है जो तुम्हें काफ़ी उपयोगी लगेगा, जिसके हेल्प से तुम अच्छे से स्टडी कर सकते हो। देखो यहाँ पर इक्वलिटी है। अब इसमें इसमें पहले हम इंट्रोडक्शन के बारे में देखेंगे, जिसमें ये स्पष्ट तौर पर दिया गया है कि equality means equality means it equality is the basic feature on which that stability of the democracy depends and influence all the aspect of the functioning of the government in India. और भारत में ये एग्जीक्यूटिव यानी कार्यपालिका के सम्मुख तुम्हारा है ना इक्वलिटी की बातें होगी, लेजिस्लेटिव विधायिका तुम्हें समानता प्रदान करेगी, न्याय के समक्ष तुम्हें समानता प्राप्त होगी। और इसके अलावा एमंग the fundamental right, जो भी हमारे देश में छः फंडामेंटल राइट प्रोवाइड किए जाते हैं, ये सबको कॉमन होता है, समान हमारा होता है। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द इंडिया जो भारत के संविधान द्वारा प्रदत्त है। तो देखो यहाँ पर मैंने हिंदी में तुमको लिख भी दिया है यहाँ पर संविधान का सम प्लस विधान, सम मतलब होता है बराबर और विधान का मतलब होता है कानून स्थापित करना। देखो यहाँ पर संविधान का मतलब यानी एक समान कानून का हमारा होना। तो इसलिए हमें इक्वलिटी को इंटरटेन करना जरूरी होता है किसी भी देश की लोकतांत्रिक व्यवस्था को मजबूत करने के लिए, डेमोक्रेटिकल सिस्टम को ना बूस्ट करने के लिए, है ना, हमारा इक्वलिटी होना बहुत ज़रूरी होता है। अब यहाँ पर हम लोग टाइप्स ऑफ इक्वलिटी पर चर्चा करेंगे, जिसमें पहला है पॉलिटिकल इक्वलिटी, जिसको हम लोग ना राजनीतिक समानता कहेंगे, है ना। दूसरा है इकोनॉमिकल इक्वलिटी, जिसको हम लोग आर्थिक समानता कहेंगे, है ना। और तीसरा हमारा है सोशल इक्वलिटी, जिसको हम लोग सामाजिक, है ना, समानता कहेंगे एंड इक्वलिटी एंड डिग्निटी, ये तुम्हारी गरिमा के साथ में, तुम्हारे व्यक्तित्व के साथ में ये कैसे समानता की बात हमारी की जाती है, ये हमारे संविधान में किस प्रकार से जिक्र किया गया है। तो देखो यहाँ पर पॉलिटिकल इक्वलिटी का मतलब राजनीतिक तौर पर तुम्हें समान अधिकार प्राप्त होना। उसमें सबसे पहला और इम्पोर्टेंट टर्म्स हमारा आता है यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी का, यानी कि any adult who is of eighteen years of age और more has the right to cast, है ना। अठारह साल उससे ज़्यादा का हो और उनके पास में ना वोट देने का, मत देने का अधिकार हो, यानी कि आ, किसी भी व्यक्ति को चुनने का जो अधिकार हमारा समान रूप से होता है। तो यहाँ पर पॉलिटिकल इक्वालिटी में जो यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी हमारे देश के नागरिकों को जो प्रोवाइड किया जाता है, इसमें देश के प्राइम मिनिस्टर से लेकर के और अंतिम पायदान पर बैठा हुआ व्यक्ति, चाहे वो किसी भी प्रोफेशन जॉब है ना, रिक्शा पुलिंग करने का काम हो, स्वीपिंग क्लास हो, लेबर क्लास हो, ये सबको इक्वल हमारा प्रोवाइड करता है। और यही एक हमारा अधिकार है जो हमें राजनीतिक तौर पर हर एक अदना सा व्यक्ति, यानी कि समाज के अंतिम पैदान पर बैठे हुए व्यक्ति को भी हमारे देश के राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री के समकक्ष समान अधिकारों की बात हमारा करता है। तो देखो इसमें क्या है कि इसकी कौन-कौन सी मतलब फैक्टर्स हमारे हो सकते हैं। तो देखो सबसे पहला है based on the idea of equality, है ना, ये समानता के अधिकारों के सिद्धांतों पर हमारा आधारित होता है, जिसमें ये बात का जिक्र किया गया है कि वो व्यक्ति किसी भी धर्म से बिलोंग करता हो, ये कोई मायने नहीं रखता, वो हमारे देश का हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, पारसी हो, बुद्ध हो, जैन हो, है ना, ये सब समान है और इनको इक्वली हमारा ये अधिकार प्राप्त है। तो ये बात यहाँ पर दी गई। इसके बाद में दे रहा है एजुकेशन की जहाँ तक सवाल है, तो वो पढ़ा लिखा है अनपढ़ है, इससे कोई मतलब नहीं बनता। मत देने का अधिकार अपनी इच्छा जाहिर करने का अधिकार हमारा होता है। तो यहाँ दिया हुआ कि how much educated education they have had, कोई ज़रूरी नहीं है कि वो पढ़ा लिखा और शिक्षित हो। नो डाउट पढ़े लिखे और शिक्षित व्यक्ति अच्छे चीज़ों का चुनाव करते हैं रेस्पेक्टिव, लेकिन हम एजुकेशन के बेस पर भी ना उनको डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकते हैं। What caste they are, है ना, किस जाति से बिलोंग करते हैं, है ना। जैसे कि जातियों का हमारा एक हेट्रोजीनियस सोसाइटी में बहुत एक स्याह सच है जिसको हमें सामना करना पड़ता है। जैसे हिंदू धर्म में बहुत सारी जातियाँ होती है, ब्राह्मण, है ना, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, निम्न जातियाँ, अपर कास्ट, this बहुत सारी बातें उसमें होती है। तुम जाति को बहुत नज़दीक से, बिहार के लोग तो खैर इसको जानते ही जानते हैं, देश में भी बहुत ज़्यादा ये बैडली इंटरटेन होता है, जो बहुत ही बैड फैक्ट है हमारी सोसाइटी के लिए और हमारे डेमोक्रेटिकल सिस्टम के लिए भी। तो यहाँ हम कास्ट के बेस पर भी डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकते। इसके अलावा वो गरीब है, अमीर है, ये कोई मायने नहीं रखता, है ना। रिक्शा चलाने वाला इनकम जो भी उसका बहुत छोटा इनकम भी हो और बहुत ज़्यादा हाईली रिच जो भी होंगे, या तुम्हारा वेल ऑफ फैमिली से बिलोंग करते हो, उससे कोई मतलब नहीं, सबका समान हमारा अधिकार यहाँ पर प्रदान किया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट है तुम्हारा प्रोफेशन का। और वो प्रोफेशन किस प्रकार का है, स्वीपिंग करता है, रिक्शा चलाता है, हाउस होल्ड वर्कर है, लेबर है, टीचर है, एडवोकेट है, आईएएस अधिकारी है, डॉक्टर है, जो भी हो, उसके बेस पर भी हम ना किसी प्रकार का डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते हैं। <clears throat> इसके बाद नेक्स्ट देखो, इसमें है इकोनॉमिकल इक्वलिटी, जिसमें स्पष्ट जिक्र किया गया है कि when all the people have equal access to the available necessary resources to fulfil their daily needs of the livelihood. अब ये कहता तो ज़रूर है कि जो हमारे देश के अंदर में जितने भी संसाधन उपलब्ध हैं हर एक व्यक्ति के लाइवलीहुड प्रमोशन के लिए, लाइवलीहुड के फुलफिल करने के लिए इक्वली अवेलेबल होना बहुत ज़रूरी है। लेकिन हमारे देश में एक बहुत बड़ी सच्चाई है कि ये जितना इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करने की बात करता है, इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है। इसमें बहुत ज़्यादा मतलब इकोनॉमिकल एक हमारा खाई पैदा हो गई है देश में। आर्थिक जो है ना असमानता का स्तर बहुत ज़्यादा मतलब ये है। अब देश में कहना नहीं है, है ना, एक तरफ देखो तो सारे संसाधनों पर समाज के संपन्न वर्गों का अधिकार है, दूसरी तरफ मार्जिनलाइज कम्युनिटी। अब इसका अंदाज़ा तुम लगाओ, हमारे देश में सरकारी आंकड़ा बयालीस परसेंट का है बीपीएल का, बट मैं ऐसा समझता हूँ साठ परसेंट से कम नहीं होगा। तो समझो कि 120 करोड़ पॉपुलेशन में अगर 60 परसेंट पॉपुलेशन अगर बिलो पॉवर्टी लाइन है, गरीबी रेखा के नीचे गुजर बसर करने वाले लोग हमारे देश में बहत्तर करोड़ के आसपास में है। इसी से अंदाज़ा तुम लगा सकते हो कि इकोनॉमिकली इनइक्वलिटी हमारे देश में कितना ज़्यादा हाई है। इसके बाद में उसमें एपीएल की बात किया थी, एबव पॉवर्टी लाइन। ये हमारा वर्ग एक ऐसा होता है जो समाज का संपन्न वर्ग होता है, जिसके पहुंच में सारी रिसोर्सेज होती है, बट ये होता है दो जन की रोटी भी नसीब नहीं कर पाते हैं। इनके पास में lackness of money, lackness of resource, गरीब होते हैं, पिछड़े होते हैं, अनहाइजीनिक वे में, अनहेल्दी वे में रहना इनकी एक मजबूरी है, झोपड़पट्टी वगैरह में रहते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर तुम्हारे बुक में एक सुशीला की कहानी दी हुई है, जिसको तुम देख सकते हो, जिसमें देखो यहाँ पर सुशीला जो है एक महिला है जो किसी स्लम एरिया में रहती है, ठीक है ना, ड्रेन बिहाइंड हर हाउस। ऐसे लोगों को तुम देखोगे प्राय नाले के ऊपर में घर बना करके किसी तरीके से रहते हैं। उसकी पुत्री बीमार है, बेटी जो है डॉटर बीमार है, बट वो अपने बच्चे को ना डॉक्टर के पास नहीं ले जा सकती है due to lackness of money, पैसे की कमी के कारण। वो किसी से उधार मांग करके या जैसे भी वो नहीं सक्षम है, वो नहीं जा सकती है, है ना। और इसमें दे रहा है कि जबकि रिच पीपल के जो होंगे हमारे, because they have enough money, संपन्न परिवार के बच्चे या बच्चियां बीमार पड़ती हैं या जो भी कुछ, उसको बहुत जल्दी consult well known private doctors, सरकारी डॉक्टर नहीं, प्राइवेट निजी क्लिनिक में जाकर के वो अपने डॉक्टर का बच्चों का ट्रीटमेंट वगैरह करा सकते हैं। And they have no need to stand in the long queue due to their better economical condition. उनकी आर्थिक स्थिति बेहतर होने के कारण डॉक्टर्स है ना बिना कतार में लगे हुए अचानक से उनके लिए उपलब्ध रहता है। So economical equality is not है ना प्रेजेंट इन ट्रू सेंस, हमारे भारत में ऐसा नहीं है। जबकि सुशीला का एक एग्जाम्पल इसमें दिए हुए कि many people who lives in a democratic India who have the right to vote but with the daily living and the working conditions are far from equal. बहुत दूर है इनसे, फार फ्रॉम इक्वल, ये समानताओं से उनका बहुत ज़्यादा दूरी बनाई हुई है। मतलब तुम ऐसे इमेजिन कर सकते हो कि गरीब परिवार का बच्चा एक संपन्न परिवार के बच्चों के बीच में किस प्रकार की हमारी डिफरेंसेस देखने को मिलता है। तो ये हमारे देश में आर्थिक जो असमानता है ये केवल आर्थिक समानता कहने का है, जबकि एक्चुअली इसको देखा जाए तो ये बहुत ही ज़्यादा गरीबों के पहुंच से दूर है। ठीक है, इस वीडियो में इतना ही। ठीक है, thanks.